मसकली के सफर पर स्वाकत है आपका मैं हूँ आपके साथ नफीसा खान दोस्तो सल्मान खान का रियालिटी शो बिग बॉस सत्रा खत्म हो गया है डूंगरी का लड़गा यानि मशूर मुनवर फारुकी ने इस से शो की ट्रॉफी को अपने नाम किया तो वहीं अभी शेक कुमार इस सीजन के रनर अरप रहे विकी जैन को इस सीजन में मास्टर माइंड का टैग मिला लेकिन वो शो जीत नहीं पाए वहीं अब विकी जैन ने एक बार फर बिग बॉस में एंट्री की प्लानिंग कर ली है जी हाँ, विक्यब बिग बॉस के OTT सीजन 3 में नजर आएंगे विकी जायन के साथ एक और एक्टर का नाम सामने आया है हलाकि शो में अंकिता लोखंडे आएंगी या नहीं इसके बारे में आगे आपको बताते हैं बिग बॉस सीजन 17 को खत्म हुए अभी महज दो दिन ही हुए हैं लेकिन बिग बॉस के मेकर्स OTT के सीजन 3 की तैयारियों में जुड़ गए हैं इसे शो के लिए मेकर्स कई सालेप्स को अप्रोच करेंगे इस लिस्ट में पहला नाम अंकिता लोखंडे के पती विकी जैन का जुड़ गया है दावा है कि विकी जैन और मेकर्स के बीच सीजन 17 की चर्चा चल रही है और अगर सब कुछ ठीक रहता है तो विकी जैन OTT के तीसरे सीजन में एंट्री ले सकते हैं इस बार विकी जैन अकेले शो में नजर आएंगे जी हाँ, विकी के साथ अंकिता लोखंडे शो में नजर नहीं आएंगी इस चीज का फायदा विकी जैन की गेम को जरूर मिलेगा सीजन 17 में विकी कहीं न कहीं अंकिता लोखंडे की वज़ा से खुल कर खेल नहीं पाय थे विकी जैन के अलावा श्रिजान खान को भी मेकस में अप्रोच किया है कई मीडिया रिपोर्ट्स में विकी और श्रिजान का नाम सामने आया है बिग बॉस OTT 3 में विकी जैन को देखकर फैंस काफे खुश होने वाले हैं आपको बताया दें कि बिग बॉस OTT 2 जियो सिनेमा पर स्ट्रीम हुआ था और ये शोव सूपर हिट रहा था इस सीजन में मेकस ने टीवी स्टास और इंफ्लूएंसर के बीच जंग करवाई जो फैंस को काफी ज्यादा पसंद आई लास्ट सीजन में अलुश यादव ने वाइल्ड कार्ड कंटेस्टन्ट बन कर एंट्री मारियो और शोग की ट्रॉफिक अपने नाम किया अभी शेक मलहान इस सीजन के रनर अप रहे थे तो अभी हमने जाना कि बिग बॉस के बाद बिग बॉस OTT सीजन 3 का जल्द ही एलान होने वाला है और पहला जो कंटेस्टन्ट है बिग बॉस के मेकस ने उसकी तलाश पूरी कर ली है अब इंतजार रहेगा कि शो के मेकस और किस-किस कंटेस्टन्ट को इस शो में बिढ़ाने के लिए एक जुट करते हैं फिलाल आपको ये खबर कैसे लगी आप हमें कमेंट बॉक्स में लिकर बता सकते हैं और अगर ये शो ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक करें शेयर करें सब्सक्राइब करें मसकली को और देखते रहें मसकली शुक्रिया